क्या तुमने कभी धर्म और कमर्श के बीच कनेक्शन पर सोचा है? Islam, दुनिया के प्रमुख धर्मों में से एक, व्यापार के क्षेत्र में अपने अनुयायियों का मार्गदर्शन कैसे करता है? Islam में व्यापार सिर्फ लाभ कमाने के बारे में नहीं होता। डबवर्स द्वारा संचालित इस्लामी व्यापार के सिद्धांतों का मूल मंत्र ईमानदारी और अखंडता पर जोर देना है। ये गुण बस प्रोत्साहित नहीं किए जाते, बल्कि उन्हें एक कर्तव्य माना जाता है। पैगंबर मुहम्मद, शांति उस पर हो, अपनी पैगंबरी से पहले एक व्यापारी थे। उनकी ईमानदारी की ख्याति ने उन्हें भरोसेमंद का उपनाम अल-अमीन दिया। उनके जीवन में निष्पक्ष व्यापार और नैतिक व्यावसायिक प्रथाओं के कई उदाहरण हैं। उनकी एक ऐसी मिसाल है जब उन्होंने कहा, डबवर्स से चलाया जाता है। इसलिए इस्लामी business का पहला सिद्धांत ईमानदारी है, जो न केवल लोगों का विश्वास जीतती है, बल्कि ईश्वरीय आशीर्वाद भी प्राप्त करती है। ईमानदारी के अलावा इस्लामी व्यापार को नियंत्रित करने वाले अन्य सिद्धांतों में transparency, fairness और जस्टिस शामिल हैं। ये सिद्धांत न केवल सैद्धांतिक आदर्श हैं, बल्कि मुस्लिम व्यवसाय के हर पहलू को आकार देने वाले व्यवहारिक दिशा निर्देश हैं। पारदर्शिता के लिए लेन देन में स्पष्टता होनी चाहिए, कोई भ्रामक विपणन नहीं होना चाहिए। इसका मतलब है आपके ग्राहकों, कर्मचारियों और साझेदारों के साथ स्पष्ट होने के बारे में। दूसरी तरफ, निष्पक्षता सभी को बराबरी से व्यवहार करना, यह उचित मूल्य निर्धारित करने, उचित मजदूरी देने और सभी के लिए बराबर अवसर बनाए रखने के बारे में है। न्याय निष्पक्षता के आगे fairness का एक कदम और जाता है, जो गलतियों को ठीक करने और असमानताओं को दूर करने के लिए भी जिम्मेदार होता है। डबवर्स से चलाया गया। डबवर्स से चलाया गया। पैगंबर मुहम्मद, शांति उस पर हो, ने कहा था, मजदूर को उसकी मजदूरी देने से पहले ही दो। यह व्यापार में न्याय का महत्व बताता है। इन सिद्धांतों के आलोक में एक मुस्लिम उद्यमी सभी स्टेक होल्डर्स के साथ fairness और जस्टिस के साथ व्यवहार करने की उम्मीद रखता है। Islam में धन सिर्फ एक अंत का साधन नहीं है, यह निर्माता की तरफ से एक ट्रस्ट है और इसका उपयोग स्वार्थपरता से आगे बढ़ता है। यह एक बदलाव का उपकरण है, एक और न्यायसंगत समाज बनाने का माध्यम है। इस्लामी शिक्षाओं में दान या Zakat की अवधारणा गहराई से जुड़ी हुई है। Islam के पांच स्तंभों में से एक होना। यह मुस्लिमों को हर साल धन संपत्ति का एक हिस्सा दान करने के लिए प्रोत्साहित करता है, जो उदारता और सहानुभूति बढ़ाता है। दुनिया भर के सफल मुस्लिम उद्यमी इन शिक्षाओं को दिल से अपनाते हैं। विभिन्न charitable कारणों में महत्वपूर्ण योगदान देना। वे समझते हैं कि उनकी संपत्ति अल्लाह की तरफ से अमानत है, जो समाज के उन्नयन के लिए इस्तेमाल होनी चाहिए। वे समझते हैं कि असली सफलता केवल लाभ और विकास से नहीं मापी जा सकती, बल्कि उनके समुदायों और दुनिया पर उनके सकारात्मक प्रभाव से भी मापी जानी चाहिए। इसलिए दान और उदारता इस्लामी व्यवसाय के सिद्धांतों का तीसरा स्तंभ होते हैं, जो धन के अधिक न्यायसंगत वितरण को बढ़ावा देते हैं। डबवर्स से चलाया जाता है।
ये सिस्टम शरिया कानून से निर्मित नैतिक दिशानिर्देशों के एक अलग सेट पर काम करता है। मुख्य सिद्धांतों में से एक riba या ब्याज का निषेध है, जो दूसरों की कीमत पर अन्यायपूर्ण लाभ को बढ़ावा देता है। इस प्रतिबंध से जोखिम साझा करने, सामुदायिक ज़िम्मेदारी और एकता की भावना को बढ़ावा मिलता है। इस्लामी फाइनेंस नैतिक निवेशों को प्रोत्साहित करता है, जिसका मतलब है कि मुसलमानों को सकारात्मक योगदान देने वाले वैध या हलाल उद्यमों में निवेश करने के लिए निर्देशित किया जाता है। डब्ल्यू से चलाया गया। अंत में, इस्लामी वित्त में घरार, यानी अनिश्चितता के सिद्धांत से बचा जाता है। इससे सभी वित्तीय लेन देनों में निपटान और निष्पक्षता सुनिश्चित होती है। संक्षेप में, इस्लामी वित्त सिद्धांतों का मकसद एक न्यायसंगत और समान हिस्सेदारी वाला वित्तीय सिस्टम बनाना है जिसमें सभी का विकास हो सके। अंत में, Islam प्रगति से घबराता नहीं है। यह इस्लामी नैतिकता की सीमा के भीतर उद्यमिता और नवाचार को बढ़ावा देता है। धर्म की समृद्ध वाणिज्य और व्यापार की परंपरा उद्यम की भावना को बढ़ाती है। पैगंबर मुहम्मद के जमाने से, जो खुद भी एक व्यापारी थे, मुसलमान व्यवसाय में नवाचार के साथ अग्रणी रहे हैं। आधुनिक युग में मुस्लिम उद्यमियों ने इस विरासत को जारी रखते हुए प्रौद्योगिकी, फैशन और वित्त जैसे विभिन्न क्षेत्रों में नवाचार किए हैं। वे सफल व्यवसाय स्थापित कर चुके हैं जो समाज के लिए सकारात्मक योगदान देने के साथ साथ धन भी उत्पन्न करते हैं। फिर भी ये उद्यमी हमेशा ये सुनिश्चित करते हैं कि उनके उद्यम इस्लामी सिद्धांतों का पालन करते हैं, जैसे कि ब्याज आधारित लेन देन और अनैतिक प्रथाओं से दूर रहते हुए। डब्ल्यूएस द्वारा संचालित। मानव जरूरतों को पूरा करने, जीवन को बेहतर बनाने और समुदाय की सेवा करने के लिए बेहतर तरीके ढूँढने।